हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। देखिए आज का जो ये वीडियो है काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखिए आपकी एग्जाम डेट फिक्स हो चुकी है 15 अप्रैल, और देखिए ये जो वीडियो है ये बना रहा हूं मैं इसलिए क्योंकि आपके मन में अभी से एग्जाम डेट फिक्स हो चुके तो आपके मन में जो काफी सारे क्वेश्चन उठने लगे। और देखिए आपका एग्जाम से पांच दिन पहले जो कि आपके मन में काफी सारे क्वेश्चन उठेंगे उनका इस वीडियो में मैं आपको सभी को देखिए बताऊंगा सॉल्यूशन कैसे आपको करना है। आपका एग्जाम डेट वाले दिन आप एग्जाम में एंट्री कैसे करेंगे, वहां पे किस प्रकार से आपको क्या-क्या करना है, कैसे कैसे फेस करना पड़ेगा, तो वो मैं आपको इस वीडियो में सभी बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए, प्रत्येक स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए। फ्रेंड्स आप मेरे, मेरा जो है आपसे रिक्वेस्ट है, तो इसमें देखिए वीडियो को पूरा देखिए, आपको एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए सबसे पहले जो हम बात करते हैं ये करते हैं परीक्षा हॉल में क्या-क्या ले जाना है आपका। देखिए टाइम से पहले पहुंचे आप, देखिए सबसे पहले तो ये आपका आपका देखिए ये जो इंफॉर्मेशन है आपका फ्रेंड्स, देखिए परीक्षा हॉल में क्या-क्या ले जाना है। तो एडमिट कार्ड आपको दो ले जाने हैं। क्यों ले जाने हैं दो? दो इसलिए ले जाने हैं, आपके दो पेपर हो गए आपका, एक फर्स्ट मीटिंग में, एक होगा आपका सेकंड मीटिंग में। जैसे ही आपका फर्स्ट मीटिंग का जो पेपर है वो कंप्लीट हो जाएगा तो आपका एक एडमिट कार्ड जो होगा वहां पे आपका रख लिया जाएगा, बाकी दूसरा एडमिट कार्ड वो दूसरे पेपर के लिए होगा, और जो दूसरा पेपर होगा जो एडमिट कार्ड उसमें आप ले जाएंगे वो लाएंगे आप घर पे। तो आपका एक एडमिट कार्ड रख लिया जाएगा और एक आप ले आएंगे। तो इसलिए आपको जो है दो एडमिट कार्ड लेके जाने हैं, ये खास ध्यान रखें प्रत्येक स्टूडेंट को आपका। इसके बाद देखिए बात कीजिए यहाँ पे फोटो की, तो फोटो ले जाने आपको तीन फोटो ले जाने हैं आपको, तीन फोटो जो, जो कि आपका फॉर्म में लगे हैं। तीन फोटो क्यों ले जाने हैं? सभी को तीन फोटो नहीं ले जाने हैं, बाकी को जो देखिए आपका दो फोटो ले जाने हैं। दो फोटो किस लिए? आपका एक आपका दो एडमिट कार्ड हो गए, एक फर्स्ट वाले पे लगेगा, एक लगेगा आपका सेकंड वाले पे। बाकी तीसरा जो फोटो बचा है एक फोटो ये, ये इसलिए ले जाना है कि आप, आपका देखिए एडमिट कार्ड में कोई गलती है तो अब वहां पे एप्लीकेशन लिखी जाती है। देखिए एप्लीकेशन लिखी जाती है जो कि काफी सारी प्रॉब्लम होती है, वहां पे मैच नहीं करता एडमिट कार्ड आपका, वहां पे जो आपने एंट्री दी थी, तो इसीलिए एक एप्लीकेशन लिखी जाती है, उसमें देखिए बहुत ही अच्छे से सॉल्यूशन हो जाता है। और इसका जो है वहां पे आपका अगर वहां पे कोई भी मिस्टेक दिखती है तो वहां पे एप्लीकेशन लिखवाया जाता है, और वो जो आपका एप्लीकेशन होती है वो सीधा भेज दिया जाती है आपका, आपकी जो कॉपी होती है उसके साथ आपका यूनिवर्सिटी, वहां पे जो है आपका जो भी गलती है उसको वहां पे ठीक कर दिया जाता है, क्योंकि रिजल्ट आता है उसके बाद आपकी कोई भी मिस्टेक हो वो सही नहीं होती, तो वहां पे एप्लीकेशन लिखी जाती है, तो वहां पे उसका खास ध्यान रखें।
इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो बनता है, देखिए आपका जो है आपका पेन कैसे लेके जाना है। आपको दो देखिए ब्लैक पेन लेके जाना है, आपको ब्लू नहीं यूज करना है। आपको दो ब्लैक पेन इसलिए क्योंकि आपका देखिए एक पेन तो एक तो चाहिए ही चाहिए सभी को, लेकिन अगर एक आपका खराब हो जाता है बाई चांस तो आप उसको दूसरे को यूज कर सकते हैं, ये खास ध्यान रखें। इसके बाद सबसे मेन जो है आपका ये है आपका आईडी आपका, यानी कि आपका एक होगा आधार कार्ड होगा, दूसरा वोटर आईडी कार्ड होगा और तीसरा है आपका ड्राइविंग लाइसेंस। देखिए आपका देखिए जिसका भी कोई भी आपका देखिए फॉर्म में मिस्टेक नहीं है, आपने आधार कार्ड लगाया तो आप आधार कार्ड लेके जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए यहाँ पे आपका जो है दो आईडी किसको ले जानी है, दो आईडी उसको ले जानी है जिसका कि आधार कार्ड में कोई मिस्टेक है और वोटर आईडी कार्ड में उसका सही है, तो आप दो लेके जाए। अभी देखिए हुआ क्या था, दो दो फॉर्म भरे थे आपने, जिसमें कि आपका थंब वाला प्रॉब्लम था, दूसरा कि आपका जो है वो आपने फिंगर लगाया था। तो देखिए आपके दो एडमिट कार्ड निकलेंगे, तो आपको जो भी आपका देखिए फॉर्म सही है तो उसमें जो आईडी लगी है वो ही लेके जाए, यानी कि आपको दोनों आईडी लेके जानी है। पेपर जो देना आपको, जो कि आपका सही फॉर्म आपको लगे उस पर दे दीजिए आप, और आईडी इसीलिए आपको लेके जानी है, एक ले जाए या दो ले जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप देखिए तीसरा है, अगर किसी के पास देखिए ये इनमें से नहीं है तो आप ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकती है जो कि आपने फॉर्म में लगाया होगा। इसका खास ध्यान रखिए आपका फोटो का और आईडी का। इसके बाद जो यहाँ पे अगला क्वेश्चन बनता है वो है सबसे मेन है आपका ओएमआर सीट में एंट्री कैसे करनी है। ये सबसे मेन क्वेश्चन आपका। देखिए इसी के आधार पे आप अगर ओएमआर सीट अच्छे से भरेंगे, आप पेपर को सोल्व करेंगे और उसके बाद आपकी जो कॉपी चेक होती है वो आपका रिजल्ट इसी पे डिपेंड करता है। देखिए काफी सारे जब क्वेश्चन देखिए बनते ओएमआर सीट वहां पे बढ़ती है तो कुछ स्टूडेंट ऐसे करते हैं कि यानी कि आपका एक नंबर सीट है तो यहाँ पे दो नंबर इस प्रकार से सीट लगी होती है, तो यहाँ पे गलती से ये स्टूडेंट इस पे बैठ जाता है, ये कोई और सी जो है सीट होती है उस पर बैठ जाता है, वहां पे एंट्री गलत हो जाती है तो वो अपनी भी सीट बेकार कर देता है और दूसरा स्टूडेंट जिसकी की सीट जो है उसने भर दी वो भी बेकार करता है। तो खास ध्यान रखिए, तीन घंटे का समय सो क्वेश्चन है, तो आप बिल्कुल ये सावधानी आपको बरतनी होगी। अपनी सीट पे बैठे और अगर आपसे देखिए ओएमआर सीट नहीं भरी जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। जैसे ही टीचर आएगा वो आपको जो है भरवा देगा। लगभग वैसे आपको आठ से दस मिनट वहां पे समझाते हैं और आराम से एंट्री को भर सकते हैं। किसी से जो है फिर भी नहीं भरी जाती तो आप उसको छोड़ दीजिए, बाद में जो है वो भरवा ली जाएगी आपसे। देखिए स्टार्टिंग होता है जैसे वहां पे समझाते तो कुछ स्टूडेंट एक्स्ट्रा माइंड के होते हैं और कुछ ही देर के बाद जो है आवाज आती है कि सर व्हाइटनर है क्या, अब देखिए व्हाइटनर क्या होगा, यानी कि वो का जो ओमार सीट है वो गलती कर दी, इसका मतलब अब ओमार सीट गलती कर दी तो वो उसके बाद जो है व्हाइटनर आप यूज करोगे वो यूज नहीं होता, अब ब्लेड का यूज भी नहीं हो सकता। देखिए कभी-कभी सोचते हैं कि नखून से उसको स्क्रैच करके वो साफ कर दे, तो ये हो जाएगा आपका रिजल्ट जो है वो नहीं आएगा बिल्कुल भी। व्हाइटनर का खास प्रयोग रखें। ओमार सीट अगर आपसे भरी नहीं जाती तो आपको जो है टीचर भरवा देंगे वहां पे, तो खास ध्यान रखें। इसके बाद जो है आपका यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखिए आपका जो अब यहाँ पे गोले भरे गए आपका एग्जाम में, तो इस प्रकार से आपने देखिए कोई भी ऑप्शन होगा तो आपको अगर लगे ए ऑप्शन बी ऑप्शन, और आपने पहले ए ऑप्शन टिक कर दिया, फिर आपको लगे कि ए ऑप्शन गलत है उसको स्क्रैच कर दिया आपने, काट दिया ब्लेड से, तो आप बी ऑप्शन करेंगे तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना, ये क्वेश्चन ही गलती हो जाएगा। हो भी सकता है कि आपका जो है ज्यादा अगर कटिंग होगी तो आपकी जो ओमार सीट है वो रिजेक्ट हो जाएगी। आपको अगर कोई क्वेश्चन गलत हो जाता है तो उसको छोड़ दीजिए, आपको सही भरना है। देखिए गोले किस प्रकार से पूरा का पूरा ये ब्लैक किए हुए हैं, तो इस प्रकार से आपको सही से ओमार सीट को भरना है। देखिए यहाँ पे जैसे मैंने डाला है आपका, देखिए परीक्षा का नाम यहाँ पे आएगा जैसे आपका UP B.Ed entrance exam JEE 2019, यहाँ पे परीक्षा की तिथि इस प्रकार से, परीक्षा केंद्र का नाम खास ध्यान रखें उसका, और कोड होता है परीक्षा केंद्र का, वहां पे विषय का नाम आपका, अनुक्रमांक, रजिस्ट्रेशन नंबर और पुस्तिका क्रमांक, ये खास ध्यान रखें। कभी-कभी होता क्या है यहाँ पे अनुक्रमांक की जगह आप रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन की जगह अनुक्रमांक, ये खास ध्यान रखें, इनमें जो है काफी जो है गड़बड़ हो जाती है। अब यहाँ पे देखिए आपका जो है ये आपका विषय कोड आपका ये भरा जाएगा। वहां पे आपका देखिए पुस्तिका जो आपका बुकलेट मिलेगी उसका क्या नंबर है, ए कोड है, बी या सी, इसका खास ध्यान रखें। इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कोड भी दिया है और आपको सेंटर कोड भी दिया है, इसका खास ध्यान रखें आप। अगर आपको नहीं पता है देखिए तो छोड़ दीजिए, आपको टीचर भरवा देंगे आराम से, तीन घंटे का समय है। बट आपने अगर कोई भी मिस्टेक कर दी आपका ओमार सीट में तो गड़बड़ उसमें हो सकती है। और यहीं पे देखिए आपका जो है कुछ ऑप्शन आएंगे जिसके के पास एनसीसी है आपका, देखिए एनसीसी है, स्काउट है, आप स्पोर्ट है, और आपने इसमें फिलअप किया फॉर्म में, तो वहां पे भी आपको फॉर्म में टिक करना है आपका, यानी कि एनसीसी को, और ऊपर भरना पड़ता है उसमें। और यहीं पे आपका लैंग्वेज चूज होती है, देखिए आपका इंग्लिश और हिंदी में से लेनी है तो उसमें भी आपका जो है चूज होती है इसमें आपका। देखिए देखिए यहाँ पे जैसे सेकंड बुकलेट था ये आपका लैंग्वेज, आपको लैंग्वेज चूज करनी है। देखिए आपका इंग्लिश में यहाँ पे बाकी आपका लैंग्वेज दी है, ये वहाँ पे लैंग्वेज नहीं मिलती, वहाँ पे मिलती है आपका हिंदी, तो आपको ये टिक करनी पड़ेगी और वहाँ पे आपको बुकलेट में जो है भरनी पड़ेगी। इसका खास ध्यान रखें, इंग्लिश और हिंदी में आप दोनों में कर सकते हैं आपका कोई भी एक लैंग्वेज आप।
आपका देखिए यहाँ पे देखिए आपका जैसे आपका मैथ है, मैथ और साइंस के, तो वहाँ पे आप मैथ साइंस से हो तो टिक करें। अगर आप यहाँ पे जनरल स्टडी आपका यानी कि आप एसएसटी से हो, आर्ट से, तो वहाँ पे आप फिलअप करना आपको पड़ता है। अगर आपने साइंस से हो और बाकी जो है आपने भर दिया तो वो गलत हो जाता है। वैसे देखिए गर्ल्स जो है आपका अलग बैठती है, बॉयज अलग बैठते हैं, और उनमें से भी देखिए आपका साइड के अकॉर्डिंग देखिए आपका जैसे साइड है आपका, देखिए आप साइंस से हो, आर्ट से हो और कॉमर्स से हो, तो ये स्टूडेंट अलग बैठेंगे अलग रूम में, आपका आर्ट्स वाले अलग रूम में बैठेंगे, कॉमर्स वाले अलग रूम में बैठेंगे। इनमें भी देखिए बॉयज देखिए अगर साइंस के बॉयज है तो अलग बैठेंगे, अगर साइंस की गर्ल्स है तो वो अलग बैठती है। तो ये इस प्रकार से सुविधा होती है आपके बैठने के लिए। वैसे तो कोई वहाँ पे मिस्टेक होता नहीं, लेकिन कभी-कभी हो जाता है। सबसे पहली बात लैंग्वेज का खास ध्यान रखें। देखिए पेपर जो है दोनों लैंग्वेज में आएगा, आप कोई सी में भी कर सकते हैं। कभी-कभी होता क्या है, आपको हिंदी में कुछ समझ नहीं आ रहा, आपका जीके का कोई क्वेश्चन है तो आप उसको इंग्लिश में देख सकते हैं। इसके बाद देखिए व्हाइटनर का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना आपको। व्हाइटनर चाहे आपका कोई मिस्टेक हो जाता है, अगर ऑप्शन में ए ऑप्शन टिक किया, बी ऑप्शन की टिक किया, तो उसको छोड़ दीजिए। अगर वहां पे आपको अथॉरिटी मिलती है, देखिए वहां पे जो वहां पे एग्जामिनर होते वो आपको बोलते हैं तो आप कर सकते हैं। वैसे बिल्कुल भी ये जो है रिजेक्ट हो जाती है आपकी ओएमआर सीट अगर आप व्हाइटनर यूज करते हो या कटिंग आपका कोई भी। इसके बाद देखिए सिग्नेचर, सिग्नेचर भी मैंने सबसे, क्योंकि आपने जो सिग्नेचर आपने फॉर्म भरते समय किया है, आप पर आपने हिंदी में किया है तो हिंदी में कीजिए, इंग्लिश में किया तो इंग्लिश में कीजिए। आपका जो है वहां पे देखा जाता है आपका सिग्नेचर भी मैच होता है आपका। इसके बाद देखिए आपका कास्ट सर्टिफिकेट, आपका सर्टिफिकेट से मतलब नहीं है, यहाँ पे है आपका कास्ट से मतलब। आप जर्नल से हो, ओबीसी से हो, एससी से हो, एसटी से हो आपका, तो ये आपको वहां पे भरना पड़ेगा। अगर आपने ये छोड़ दिया, देखिए मानो अगर आप वहां पे जर्नल से हो और आपने वहां पे मिस्टेक से भर दिया एसटी या ओबीसी भर दिया, तो आपका जो रिजल्ट आएगा ओएमआर शीट के बाद, जैसे ही आपका रिजल्ट जो आउट होगा उस पे जो आपको रैंक मिलेगी वो कैटेगरी के अनुसार मिलेगी। आप देखिए आप जर्नल से हो और आपने भर दिया वहां पे एसटी, तो आपकी रैंक बहुत ही कम हो जाएगी, लेकिन आपका जो वेरिफिकेशन होगा वो नहीं होगा, बिल्कुल आपका जो है वो फॉर्म हो जाएगा रिजेक्ट। तो ये खास ध्यान रखना है और एक एक जो पॉइंट्स को जितने भी आपके कॉलम आएंगे उसको ध्यान से भरना है, बहुत ही अच्छे से, आप नो टेंशन हो के आप बिल्कुल भी। अब देखिए यहाँ पे जो है अदर सर्टिफिकेट की बात की जाए, अदर सर्टिफिकेट आपका देखिए किसी के फादर जो है आपका देखिए होमगार्ड में है, पुलिस में है, आर्मी में है। अगर आपने यहाँ पे फॉर्म में टिक किया है तो वहां पे भी आपको जो है टिक करना पड़ेगा और आपको जो है इसमें लगभग 5 से 10 से 15 मार्क्स आपको मिलते हैं आराम से।
इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन बनता है आप सभी के लिए, देखिए पेपर को किस प्रकार से हल करना है, पेपर को किस प्रकार से हल करना है और कितने राउंड में। देखिए आपको मैं बताऊं, कम से कम आपके पास जो है सौ क्वेश्चन है आपके पास फ्रेंड, देखिए आपके सौ क्वेश्चन है आपको, और इसमें से आपको सौ के सौ करके नहीं आना है, क्योंकि जरूरी नहीं आप सौ करके आओगे तो आपका सिलेक्शन होगा, इसमें जरूरी नहीं है। अब देखिए सौ क्वेश्चन है आपका, देखिए आपका तीन घंटे, तो तीन घंटे का समय काफी समय होता है, लगभग एक से डेढ़ घंटे में जो है आपका जो है पेपर हो जाता है आराम से। तो आप ऐसा करें, तीन राउंड ले इसमें, तीन राउंड में फर्स्ट राउंड में आपका जो 50 से 60 मिनट का राउंड होगा फर्स्ट, आप उसमें लगभग 50 से जो है आपका 55 क्वेश्चन ऐसे हल करें जो कि बहुत इजी है और जो कि आप कर सकते हैं। ऐसा वहां पे मत करें कि आपसे देखिए क्वेश्चन नंबर एक आता है तो आपने टिक किया, नंबर दो आता है तो टिक किया, नंबर तीन पे नहीं आता, आपको सोचने के बाद भी आपसे आंसर नहीं आता, चलो इसको मैं तुक्का लगा देता हूं। तो आपको तुक्का नहीं लगाना इसमें, पहले राउंड में बिल्कुल भी तुक्का नहीं लगाना, आपको पूरा का पूरा सौ क्वेश्चन तक पहुंच जाना है और जो कि आपसे क्वेश्चन राइट होता है उसी को आप टिक करें फर्स्ट राउंड में, एक भी क्वेश्चन नहीं गलती करना आपको। सेकंड राउंड जैसे ही होगा उसमें सेकंड राउंड में थोड़ा सा डिस्कस करें अपने माइंड से और सोचे, तो वहां पे आपको आराम से देखिए आपने फर्स्ट राउंड में कितने किए, पचपन क्वेश्चन राइट किए। सेकंड राउंड में आराम से वहां पे आप दस क्वेश्चन सोच के जो है आप राइट कर दोगे आराम से। आपका जो थर्ड राउंड होगा उसमें आप थोड़ा सा गैस कर सकते हैं, आपको लगता है ए ऑप्शन और बी ऑप्शन में से हंड्रेड परसेंट आपका आंसर होगा, सी और डी में से नहीं है, तो यहाँ पे आप थोड़ा सा गैस कर सकते हो और आप लगा सकते हैं यहाँ पे आपका थोड़ा। अगर आपको लगता है ज्यादातर जो आपने क्वेश्चन राइट किए अगर उनके ऑप्शन ए आ रहे हैं तो यहाँ पे आप गैस में भी ए ही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है ज्यादातर क्वेश्चन के आंसर आ रहे हैं आपका बी, तो आप बी टिक कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको गैस करना है। बाकी आपको ऐसे नहीं करना कि भाई आपने लगभग 80 क्वेश्चन 90 क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आए और उनमें से लगभग 50 क्वेश्चन राइट किए और बाकी पे तुक्का मार दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं करना आपको। अगर आपसे 60 क्वेश्चन राइट होते तो वहां पे आप 60 ही करके आए। अब देखिए इसके अलावा भी जो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं वहां पे अलग-अलग प्रकार से देखिए, देखिए एक क्वेश्चन मिलता है आपको उपयुक्त सभी वाला आंसर, उपयुक्त सभी A option B option C और डी, उपयुक्त सभी होगा आंसर। तो इसका जो है आपका 99 आपका 9.9% जो है आपका इसका आंसर उपयुक्त सभी होता है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन यहाँ पे बनता है वो आता है ए ऑप्शन व बी ऑप्शन दोनों, तो ये बनता है आपका लगभग इसका जो परसेंटेज आता है सही होने का वो होता है आपका लगभग 80% ये क्वेश्चन ए व बी ऑप्शन दोनों वाला आंसर टिक होता है, तो इसको बिना देखे आप लगा दे, लेकिन थोड़ा सा सोच के लगाना होगा, कभी ऐसा हो तुक्के के चक्कर में आपका वो तुक्का तुक्का आप पे गिर जाए आपका। इसके बाद देखिए अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपका, देखिए देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या है आपका, देखिए आपका दो ऑप्शन में कंफ्यूजन हो रहा है आपको, ए में हो रहा है यानी कि आपका ए है, बी है और सी है और आपको डी है। देखिए आपको लग रहा है यानी कि आपका ए ऑप्शन इसमें हंड्रेड परसेंट है नहीं, सी ऑप्शन भी नहीं है और डी और आपका बी में से आंसर है। तो आप गैस करें यहाँ पे, थोड़ा सा माइंड में सोचिए आपने क्या पढ़ा था और देखिए तो इसमें आप गैस कर सकते हैं आपका 50-50 अगर है तो आपका चांस होता है यहाँ पे आपका राइट होने का क्वेश्चन। तो इसमें आपको सोचना नहीं है बिल्कुल भी, आपको ऐसे नहीं करना। देखिए आपका ए ऑप्शन बी ऑप्शन, देखिए यहाँ पे आपको लग रहा है ये नहीं है, आपको लग रहा है कि इनमें से तीन में से है और आपने तुक्का मार दिया आंख में इसके, तो ऐसे बिल्कुल नहीं करना, तुक्का तीन पे नहीं मारना, तुक्का मारना आपको दो पे। अगर आपका दो ऑप्शन आपको सही लग रहा है तो वहां पे आप गैस कर सकते हैं आपका। इसके बाद यहाँ पे आगे जो क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पे एक मैंने कोर्स डाला बहुत ही अच्छा है, मनुष्य स्वयं अपने भाग्य का निर्माता है, we make out जो है आपका लक। तो इसमें इस प्रकार से आपका जो आप करेंगे, जितना आप तैयारी करेंगे उतना ही आपको मिलेगा इसमें। तो आपको बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है, आपको अच्छे से अभी आपके पास 20 दिन का समय और 20 दिन को आप 40 दिन कैसे बना सकते हैं वो आपका एक शेड्यूल आपका जो है वो करे और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आप फोकस करें रिवीजन पे, आपका स्टडी पे, बुक पे ज़्यादा फोकस करें। यहाँ यूट्यूब पे जितना भी आपका वीडियो आता है, प्रैक्टिस सेट आता है, कोई भी बाकी अदर चैनल है, अच्छे अच्छे चैनल है यूट्यूब पे जो कि आपकी तैयारी करा रहे हैं, तो आप वहां से भी जाके करें। और हमारे चैनल पे ऑलरेडी जो है अलग-अलग तरह के जो है वीडियो आ रहे हैं प्रत्येक सब्जेक्ट के, पूरा का पूरा प्ले लिस्ट में मैंने वीडियो डाला है, तो आप उनको स्पीड से जो है आप तैयारी कर सकते हैं। बाकी पीडीएफ की बात की जाए तो देखिए आपका पीडीएफ जो है मैंने डाल दिया है वहां पे, आपका जितना भी क्लास मैंने यहाँ पे डाली है बाकी सारा पीडीएफ डाल दिया, इसके अलावा भी कुछ जो है आपका वहां पे पीडीएफ डाला है। तो आप सर्च करें anuj gs academy, आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करें, आप वहां से इसको अच्छे से तैयार कर सकते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन और बनता है, काफी सारे क्वेश्चन आप करोगे कि क्वेश्चन कितना अटेम्प्ट करके आए एग्जाम में, जो कि आप हमारा जो है फ्री सीट निकल जाए। अब देखिए कुछ होते हैं आपका फ्रेंड्स, देखिए आपका लगभग यहाँ पे आपका 91 करके आया 90, आपका 90 क्वेश्चन एक करके आया वहां पे आपका 65। दो तरह के स्टूडेंट होते हैं, एक ने किए 90 और देखिए यहाँ पे जो 65 वाला है इसने किए आपके लगभग आपका वहां पे बासठ क्वेश्चन आपका अटेम्प्ट किए, लगभग पैंसठ के आसपास या पैंसठ या बासठ, और इसका लगभग 60 से बासठ क्वेश्चन आपका राइट है। तो इसका नंबर कितना हो जाएगा, साठ दूनी एक सौ बीस, यानी कि दोनों पेपर को मिला के हो जाएगा इसका 240, जो कि आराम से फ्री सीट आराम से ये ले सकता है। अब यहाँ पे दूसरा स्टूडेंट जो होगा ये करके आएगा 90 क्वेश्चन और इसका जो हो राइट होगा वो होगा लगभग यहाँ पे 50 से 60 क्वेश्चन इसका जो है राइट होगा। मान लीजिए 60 क्वेश्चन इसका राइट हुआ या 70 क्वेश्चन राइट मान लीजिए।
हुआ और 20 क्वेश्चन आपका इसका हो गया गलत। तो यहाँ पे अब 20 का कट जाएगा, यहाँ पे कितना कट जाएगा, इसका कट जाएगा लगभग 7 से 8 क्वेश्चन और कट जाएगा, तो ये आ जाएगा लगभग यहाँ पे 55 से जो है 60 क्वेश्चन पे आ जाएगा। तो ये जो है आपको ऐसे नहीं करना, अगर आपको पैंसठ क्वेश्चन वहां पे आ रहा है राइट, पैंसठ राइट आ रहा है आपको, तो पैंसठ ही करके आए। अगर देखिए पैंसठ आ रहा है आपको अलग और आपको लगता है बाकी क्वेश्चन पे तुक्का मार दूं, आपका लगभग ये 35 क्वेश्चन जो बचे हैं तो 35 पे भाई तुक्का मत मारो बिल्कुल भी, तुक्का करके आओगे ना तो आपको बिल्कुल निगेटिव आपको मिलना ही मिलना है। तो आपको अगर पैंसठ क्वेश्चन राइट आता है तो पैंसठ ही करके आए, सत्तर आप राइट आता है तो सत्तर ही करके आए। आपको पता है निगेटिव कितना है, निगेटिव है वन बाई थ्री अच्छे इसमें जो है परास्त हो जाते हैं इसमें। तो बिल्कुल भी ध्यान रखना है सारी चीजें इसमें। अब यहाँ पे देखिए आप मेरा तो फ्री सीट नहीं निकला और मुझे करना है बीएड। तो अगर आपने ठान लिया कि मेरा एम ये है कि टीचर बनना, तो आपको भाई बीएड कर लीजिए, आप गवर्नमेंट मिले या प्राइवेट मिले। देखिए आपका टारगेट है, आपको एक किलोमीटर दूरी पे जाना है और आपने अगर एग्जाम दिया ना, इतनी तैयारी की, तो मान लीजिए आप 600 मीटर की दूरी जो है आपने तय कर ली। अब 600 मीटर की दूरी तय कर ली तो आप फिर से वापस जाओगे जीरो पे, तो बेकार है बिल्कुल। आप अगर आपने 600 मीटर की दूरी तय कर ली है तो बाकी आपकी जो दूरी बची है वो बची है आपकी 400 मीटर मात्र अपने उद्देश्य से आप क्रॉस कर जाओगे इसको। तो आप अगर टीचर बनना चाहते हैं तो आप गवर्नमेंट में करें या प्राइवेट में करें, बाकी आप बीएड कर लीजिए, बहुत ही अच्छा होगा। देखिए आपकी केवल जो डिफरेंस होता है वो होता है आपका फीस का। आपका देखिए फ्री सीट में फ्री होता है और प्राइवेट में होता है लगभग आपका 30 से 40, आपका 30 से पैंतीस हजार भी होता है। बाकी वो पूरा का पूरा फीस जो आपका स्कॉलरशिप के रूप में वापस हो जाता है, आपको बिल्कुल भी इसके बारे में टेंशन नहीं लेना। तो आप प्राइवेट में भी करिए, आप अगर गवर्नमेंट में नहीं आता एक परसेंट आपका प्राइवेट में कर लीजिए। आपका देखिए बाद कोई यहाँ पे पूछते हैं कि आपको बीएड के बाद क्या क्या करना होता है, तो आपको देखिए काफ़ी सारे जैसे एग्जाम होते हैं, यूपी टेट का होता है, सी टेट का होता है, ये सिंपल होता है। अगर यूपी टेट आप कर लेते हो तो आप स्टेट की कोई भी जॉब होती है टीचर की तो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। सी टेट में अगर आप करोगे तो यहाँ पे आपका जो केंद्रीय विद्यालय होते हैं, आपके नवोदय विद्यालय होते हैं आपका, या अदर स्टेट में जो है जॉब ले सकते हैं सी टेट करके। यूपी टेट के को करके देखिए आप, जैसे आपका यहाँ पे प्राइमरी हो गया, यहाँ पे आपका जूनियर स्तर में बीएड को जूनियर और प्राइमरी में दोनों को शामिल कर देगा। इसीलिए मैं आपको बीटीसी न करके बीएड की सलाह दे रहा हूं आपको। यहाँ पे अगर आप बीएड कर लेते हो प्लस आपका एमए कर लेते हो, आपका आपका बीएड और प्लस आपका एमए, तो आप यहाँ पे टीजीटी के लिए भी एलिजिबल हो जाओगे। अगर आपने एमए कर लिया यहाँ पे तो आपका हो जाएगा यहाँ पे पीजीटी, जो कि आपका इंटर कॉलेज में लेक्चरर होते हैं। इसके बाद आपका एलटी ग्रेड टीचर में जा सकते हो, केंद्रीय विद्यालय आपका नवोदय विद्यालय होते हैं उसमें भी जा सकते हो। लास्ट आपके लिए देखिए, या अदर स्टेट में कोई भी टीचर की वैकेंसी होती है और आपने सी टेट का एग्जाम क्लियर किया है तो आप अदर स्टेट में भी जा सकते हो, जॉब ले सकते हो। लास्ट कोट आपके लिए देखिए ये है, आत्मविश्वास के बिना किसी काम में सफल होने की कल्पना करना अपने आप को धोखा देने के समान है। देखिए आपका एम है आपका टीचर बनना है, तो आप उसको एक अपने अंदर आत्मविश्वास लाए, बिल्कुल आप टीचर बनोगे। आप अच्छे से, आप मेहनत से तैयारी करिए। आप ऐसा नहीं कि भाई आप एम तो है आपका बीएड करना और बाकी आप एग्जाम में मंडे हुए और इसका सिलेबस नहीं देख रहे, तो ऐसे होगा, अपने आप को धोखा देने के समान है। बिल्कुल आपको फोकस करके बीएड पे जो है अभी तैयारी करनी है। 20 दिन का समय है, 20 दिन में बहुत ही अच्छी तैयारी हो जाएगी। और मेरा आप सभी से निवेदन है, रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स आप सभी से, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि प्रत्येक स्टूडेंट तक पहुंच सके जो कि आपका बीएड करने के लिए सीरियस है आपका। तो आप सभी से लास्ट निवेदन है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करिए, आपको कोई डाउट्स है तो अभी भी।